आपको चार बटल मिलते हैं टोटल ये लॉक के लिए ये अनलॉक के लिए ये एडलिस जलाने के लिए जो पॉल सकते हैं एंड फॉर्थ ये आए पूर अपन करने के लिए आपको खुल जाता है पूरा शेटल जो कि मुझे बसने लिए इतना अच्छा लगता है यार ये ये आपकी पहुंचा दोस्तों मैं हूं सेज़ेद आपके इस नहीं वीडियो में स्वाज हमारे बास एक बहुत ही खासकार जिसका नाम है इसका रिसेंटी लॉंच वेरियंट है और इसमें मैं आपको खास बात बता हूं कि काफी चीप पढ़ जाता है आपको आपको काफी इसमें मिलते इसके बार में हम सारी बात करेंगे इन डिटेली रिव्यू होने वाला है तो हम आगी चलते हैं और फटा-फट इसके ड्राइव इंप्रेशन के बारे में भी बात करें यह आजाती है ऐसी कुछ इसकी की जिस पर आपको चार बिटन मिलते हैं टोटल यह लॉक करता एक बार इसको प्रेस करें सो यह देखिए यहां पे आपके ओपर डियारेल्स जो की हमें इसे चलते रहते हैं वह अन हो जाएंगे नीचे आपका हलका सा प्रजेक्टर हैड लेंप वह अन हो जाएगा बट अब हम इनको कर देते हैं कार को वापिस लॉक आगे दीरी द लेंप मिल जाते हैं विद आपका प्रजेक्टर सेट अप नीचे फाउग लेंप में भी आपको बहुत ही अच्छा सा ये छोटी मिलती है आपको लगता है चोटी बटी इसकी थ्रोग काफी रात को अच्छी है बट यह आपको यहां पे मिलता है हेलोजन बल्ब आगे अग सो उसके डिजाइन एक्जैक्ली कॉपी करा हुआ है यह बिल्कुल रेंजरोव स्पोर्ट की तरह ही लगती है सो इधर सबसे पहले बात करीजे सो इधर यह आपको मिल जाते हैं आप अच्छे खास है आपको टायर जिनका साइज है 235-65R17 जो की काफी अच्छा काफी काफी बड़ा है तो इसमें इतने बड़े साइज होने ही चाहिए अगर आप इससे नेक्स नमबर टायर पढ़एंगे तो कार की और भी जो स्टेबिलिटी है वह बढ़ जाएगी इधर अगर बात करें तो इधर आपको मिल जाता है रिक्वेस्ट सेंसर का लॉक अनलॉक कर अगर इधर थोड़ी सी धूब जादा है तो हम इस सब्सक्राइब करते हैं सो यह देखिए यह इधर एक शेयर का यह थोड़े मोट चोटे मोटे चोटे मोटे ऐसे लोगो आपको देखने को मिलते हैं जो कि कार को और भी जादा एक ट्रैक्ट अट्रैक्टिव बना देते ह हैं इंडिया आपको पूरी क्रॉम फिनिश के साथ यहां पर ग्रेल मिलती है पीछे की बात करेंजिए सो काफी इधर भी अच्छे हैड लेंस आपको देखने को मिलते हैं यह प्रॉपर आप साइट से देखिए प्रॉपर जॉप के रेंज रोवर में आता था वैसा ही प्र इंडिया आगे आपका रिवर्स पार्गिंग कैमेरा इंडिया टाटा का ओविसली लोगो यह यहां पर भी थोड़ी बिल्कुल ब्लैक में फिनिश आती है तो कार का ओर अच्छा एट्रेक्टिव लुक देती है यहां पर लिका है वोकल फॉर लॉकल लॉकल बिकॉस ऑवि न सकते सब्रेक्रस लाइं यहां पर इंडि यहां पर निदे 17 मिलती यहां पर जोड़ा सा एक ग्रेक्ट्स और मलते रहें बतल हमें गलते कि मैंने पहली बार ऐसा देखा था इस सेग्मेंट की कार में कि ऐसा मोबाइल लखने के लिए स्पेसिफिकली ऐसी जगा दी हुई है बागी अगर इदर बात करें जाए तो यह आगे इसके क्याशी साउन क्वालिटी है अगली बात करें तो इदर आगे इसके ग्रैब हैंडल यह अच्छी क्रॉम गार्णिश के साथ फिनिश नहीं क्रॉम गार्णिश कह सकते है इसको इदर आपको लॉक अन्लॉक करने के लिए मिल जाता है यह आगे पावर विंडू को स्विच्च यूजूली अगर आप देखेंगे रेजरो और वगरह में यहां मिलता है तो इसमें भी उतनी ही जगा है बिल्कुल सेम कॉपी ना करके तो यहां देए है इसके पाविंडू के स्विच्च बाकि अगर पीछे की सीट्स की बात करें जो यहां पर यूज हुआ है फैब्रिक अराम से पांच लोग इढसे बैठ सकते हैं अगर नीचे देखा जये इदर आपको अच्छाओं से dresser मिलते हैं दो यहां पर नीचे ऑट आट इसलसें कंवे तो आपको देखें पाश लगाने में अगर नीचे वाहिए थार नेपर और अप लग सकते हैं सबसें पर आपकर बट उसमें इतना अच्छा इंजन नहीं आता था बट इसमें पैनोरामिक संरूफ आती है 2000cc का इतना अच्छा टू लिट अगर डीजल इंजन आता है जो कि उससे काफी ज्यादा पावर भी प्रोड्यूस करता है उसके भी आगे ट्राइविंग के टाइम बात करेंगे बाग नहीं आती है कि क्योंकि आप इतनी ऊपर बैटने हैं आप अगर यहां से देखेंगे बिल्कुल जिसका एप्रोच और डिपार्चर एंगल है यहां पे थोड़ी जाडियां आ रहे हैं हो साइट से दिखाते हैं आपको इधर अगर आप देखेंगे जो एप्रोच और डिप जो कि मुझे परसनली काफी अच्छी लगता है काफी अच्छा लगता है यह थोड़ा सा यहां पर फेक ट्रीटमेंट दिया हुआ है प्लास्टिक का जो कि मतलब इतना कुछ खास फरक इससे नहीं आता है लुक को थोड़ा इन्हांज करते हैं वाइट या कोई भी लाइट लेंगे उसमें ही आपको दिखता है ब्लैक में तो आपको बिल्कुल भी पता नहीं लगे का यहां पर थोड़ा सा यह फेक एक्जॉस्ट का ट्रीटमेंट एक इस साइड एक उससाइड यह आगे आपके रिफ्लेक्टर असलिए अगर आप देखेंगे वह आपको मिलता है यहां पर अगर इसके पीछे ट्रंक की बात करी जाए तो ट्रंक जो है कार का वह आप देखेंगे कितना बड़ा इसका अच्छा घासा मिलता है कितने लीटेस का है वह आपको नीचे दिख रहा है अगर आप इसके उपर वाले मौडल में लेंगे तो आपको नीचे लाइट वह सब मिल जाएगी जो सब्सक्राइब कर देख रहा है अगर आप अपको बात बताओं यह देखें यहां पर पकड़ने के लिए बड़े ही इच्छे यहां पर हैं परानी कार्ज में होते थे जो टाटा ने वही यूज करें हैं बड़ कोई भी आप ऐसा सोचिंगे कि कॉस कटिंग है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है तो अब चलते हैं इसके अंदर एंट इंटीर की बात करते हैं फीचर बगेर की बात करते हैं फ्रंट दूर की अगर सबसे बहले बात करीजिए वैसे ही से इमें तक रैब हैंडल आ जाता है यह लॉक और लॉक के लिए यह चारो सब्सक्राइब करें दूर के तरह यहां पर ट्वीटर नहीं मिलते हैं बट ओवरॉल जो है साउंड क्वालिटी वह काफी अच्छी है अगर अंदर बात करीजिए सबसे पहले सबसे पहले इलेक्ट्रोनिक एड्जस्टिबल सीट्स आपको नहीं मिलती है यह बिल्कुल ब् अगर आप देखेंगे सब्सक्राफर आ यह फैसे पहले पाहल नहीं ऐसे इसब्सक्राइब करें लगीशन के मिल जाते हैं यह जय कर ने लिए six week कर सकते हैं यहां पे धी देखने मेला करें देखना मID के इसके साथ बदा टाम में अगर इस ऊपर के साथ बात करेंगे XTI plus Bueno dolME 나 ही ऑप को यह चीज़ेंगी मिल जाती है यालश वेष्ली आपके इंडिगेटर हैं हैट लिए एंड इस साइड आगे आपके वाइपर के लिए सो अगर आप इसके इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर की बात करें तो अच्छा खाजा इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर मिलता है यह आपको आगया इसका आपके मीटर एंड यहां पर काफी जाती है चीजे कि आप क्या क्या कैसे कर सकत तेखते हैं यहाँ से आप यह आप प्रेस करकी काफी कृष्च सकते हैं यह देखें यहां प savvy आ रहा है किलो मेटर की आ दफ हिर दिखा रही यहाई पे किलो मीटर एक इंच का आपको stereo मिल जाता है जो की काफी अच्छ तच रिस्पाउंस अगर आप देखेंगे एंड एपल का प्ले वगएरा वो सब अच्छा इसमें आ जाता है तो बिल्कुल भी आपको टेंचन लेनी के जरूरत नहीं है सबस्क्राइब अच्छा आपको प्रेमियम फील देता है अगर आप देखेंगे जो फ्रेंट कंसोल है कार का यहां जे देखें पूरा वुर्टन फिनिश में आता है यह बिल्कुल नुद कार है तो यहां पे प्लास्टिक बिल्कुल नहीं उत्रा हुआ है इसका एंड इसे इ अगर यह दबा देते हैं और यहां पर लिखा भी आता है कि कॉंस मोड बाकि हम इसको नॉर्मिल कर देते हैं अभी इंड यह आगे आपको अटमेटिक लाइमिट कंट्रोल एंजो एसी है उसके सारी कंट्रोल जैन नीचे यहां पर आपको स्पेस की बात करीजिए सो काफी अच्छा कासा स्पेस मिल जाता है सिक्स की और आपको मैनूल ट्रांसमिशन मिल जाता है इंड स्पेस इधर भी थोड़ा स्पेस है जहां पर यह संग्लासे आप देख सकते हैं यहां पर आपको अच्छा लगा बिकॉस ऐसा मैंने कभी नहीं गिले काफी कुछ यहां पर रख सकते हैं यहां पर भी आपका 12W Charging Socket और इससे आपका USB का पोर्ट मिल जाता है जो कि काफी एची चीज है वो भी तो आपके पावर चार्जिंग सॉक्ट मिल जाते हैं यहां पर टू पोर्ट है जो कि काफी आपकी जड़नी को और भी अच् करा हुआ है ताहिए आप यहां पर देख लें या कहीं भी एंड इदर अच्छा थासा आपका कूल ग्लव बॉक्स मिलता है एंड लाइट इसमें नहीं होती बागे सबसे अच्छी चीज जो मैं आपको बता हूं इस बाइंगे तो यहां से अगर आप दबाएंगे पूरा शेटर जो कि मुझे परसनली इतना अच्छा लगता है यह जरूर होना चाहिए आज कल की कास में जो ऐसा फील देती है यह जो पैनेरोमिक संद्रूफ के साथ फील है वह कहीं और नहीं हो सकती देखे आप इसका साइज क अच्छा आपको खूल जाता है बिल्कुल भी आपको दिक्कत लेनी की ज़रूरत नहीं है बठावा बहार बहुत ज्यादा चल रही है गर्मी काफी ज्यादा है तो हम इसको फिलाल अभी बंद कर देते हैं सबस्पेहले मैं आपको बताओं अगर आप लाइट्स देखेंग इसमें थोड़ इसी पीछे रहे गई है बटके इसमें कुछ आपको इतनी दिक्कत आपको नहीं आती है बागी इसको हम संशेट को यहां से बंद कर देते हैं बिकॉज ऑफिसलिया धूप आ रही है सो शायद से फोटो अच्छी ना आय जो वीडियो हम शूट कर रहे हैं ब आगे आप चला के देखते हैं यह कार ओवरॉल कैसी लगती है अब अगर इदर से चला जाए इसका वेट है सो काफी आपको हैवी फील आती है कि आप बहुत ही हैवी कार में है विगाउस बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आ रही है अर्गनॉमिक्स वगएरा बिल्कुल भी सब कुछ मेरे रीच में है सारे बटन्स वगएरा बिल्कुल ही आप यहां तक गरव तेट स्क्रीन भी देखेंगे वह भी बिल्कुल आपके रीच में है इसके क्या ही कहने इतनी अच्छी है इतनी आपको अच्छी आपका अच्छा पील दे देती है तो मैंने थोड़ी सी चीज आपको गलत बता दी थी कि नीचे आपका टेंपरेचर आ रहा है तो नीचे आपका सी बना हुआ है अगर आप उदर ध्यान देंगे तो वह आपका रहे है तोटल पावर का कि कितनी पावर आपकी कार जनरेट कर रही है अगर इसका टर्निंग डेटियस देखे वह भी काफी अच्छा है थोड़ी सी बड़ी कार है बट स्टिल थीक है इसका काफी ठीक है अगर आप देखेंगे तो थोड़ा अधाम कार को यहां से यूटन लेके देखते हैं थोड़ा यहां पर ट्रैफिक है अगर आप देखेंगे तो अब हम इसको थोड़ा से से किए पुश करते हैं तो यह देखेंगे जोड़ा से शेकिन गेर पर हैं इसको थोड़ा सब्सक्राइब यह देखें जो इसका 2.0 अच्छे से पुश करता है बिल्कुल भी ऐसा आपको नहीं लगता है कि तोड़ा भी आपको प्रेशर ले रही है कि इंजन में थोड़ा सा भी लैग है बिल्कुल ठीक है जो ए पिलर है वो भी आपको बीच में नहीं आ रहा है कि जैसे टर्न वग है तो थोड़ा बहुत आपको अविसली लगेगा ही अगर गेर शिफ इंडिकेटर्स की बात करें जैसे ही आप 2000 rpm के नियर होते हैं 18-1900 rpm पर आपके आजाता है कि 11 गेर आप शिफ्ट करिए तो बाकिए अगर बात करें शिफ्पेंशन की यह देखिए आप अच्छी आज आज सेचिन रेस है बिलकुल यह दरीं होई हैं जो हॉन है इसमें वा से मैं थोड़ा सा डिसप्वाइट हूआ हूँ हुआ हूँ विकार अब देखिए। ऑन थोड़ा साबप जो हम इन होता है जई क्रेटर gefेंशा आता है ऑगर घर वैसा हॉन होता तो मुझे यह ज्ड़ा अच यह भी पहुँच जाती है राउंड 60 सेकंड गेर में थर्ड गेर में बिल्कुल भी मुझे टेंचन लेने के ज़रत नहीं है गार इतनी एफिशेंट ली जा रही है यह आपकी थोड़ा स्पीड लिमिट के लिए थोड़ा आपकर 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 यह पहली एसा कार है जिसका बीए शिक्स होने के बाद भी इवन उसकी पावर बढ़ चुकी है काफी कार्स में ऐसा हो रहा है कि पावर कम हो रही है प्ल्कुल भी नहीं हो रहा है मुझे बस कुछ निए बदा कि मैं कैसे बोल रहा हूँ मैं भी हो सकता है डायलोग फोड़ अगर बात करी जाए यह मैंने नहीं सोचा था कि टाटा भी इतना इन्वेस्ट कर सकती है इतनी बजट कार दे सकती है बिकॉज आप देखेंगे रतन सर ने ऐसी कार्स बनाई है जो कि बिल्कुल बजट कार्स भी है एंड रेंज रोवर जैगवार जैसे भी कावी हाई-end कार्स भी बनाई है इसलिए फेमस है इसकी जो बिल्ट क्वालिटी है इतने अच्छे इसको एंड कैप रेटिंग मिली हुई है बिल्कुल सॉलिट का रहे हैं वह आपको कार्स चला के आप एक बर टेस्ट राइब लेके देखें मैं आपको दावा कर सकता हूँ बिल्कुल भी कि आपको और किसी कार में इस सेग्मेन में चाहे आप उसका टर्बो एंजिन ले लिए बट इसका सिंपल ही टू लिटर का एंजिन आपको खुश कर देगा आपको एंगिंग ऐसा नहीं है कि मैं ऐसे जान पूछ के तारीफ कर आप अगर इसको जैसे यहां पर दिखा रहा है यह देखा ता इसकी माइलेज आ रही है अभी 13.6 की मैलेज दिखा रहा है विकाज अभी थोड़ा सा रेफ कर रहा था इंजिन को उसके वेज़े से इतने आई लिज आ रही है कि कम वेशे अगर देखा जाए 14 15 16 तक भी ले स है तो इसा बिल्कुल है कि यह बिल्कुल वेल्य फॉर मनी कार है इसमें आपको बिल्कुल भी दिककत लेनी की ज़रूरत नहीं है तो यह दा कुछ इसका रिवी जो मैं करना चाता था मुझे परस्नली यह काफी अच्छी लेगी है अगर आपको बजट आता है 20 लेक से नहीं है तो टाटा बाइब मैं थे कि सो मुझ वाजिंग डू सब्सक्राइब लेकिन अगर आपने अभी तट नहीं करा है नाइकान जस्ट वेट तो मैं इसको फेर से लेकर जा रहा हूं ड्राइब करने के लिए बाबाइ टेक केर